हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी नॉटी गर्ल नाम की एक रशियन फिल्म hindi में देख कर कंप्लीट की है। कल रात को ये मूवी hindi में डब करके बुक माई शो स्ट्रीम वीओडी पर एक सौ उनतीस रुपये में रिलीज़ करी गई थी, लेकिन बुक माई शो पर जो फिल्म अवेलेबल है उसकी लेंथ है एक घंटा अट्ठाईस मिनट, लेकिन मैंने अनकट वर्जन देखा है जिसकी लेंथ थी एक घंटा सैंतालीस मिनट। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अनकट वर्जन के ही साथ जाएं। अगर आपने बुक माई शो पर इस मूवी को देखा तो वहाँ पर आपको देखने के लिए कुछ भी बचेगा नहीं। एंड ये इस फिल्म पर मैं आता हूँ, सीधा सीधा कहानी यूँ है कि एक एनवायरमेंटल स्टूडेंट है, एलिया नाम है उसका, एंड एक कंस्ट्रक्शन कंपनी का मालिक है जो एक पार्क में एक बिल्डिंग बनाना चाहता है, बहुत बड़ी एक टावर बनाना चाहता है। लेकिन जो एनवायरमेंटल स्टूडेंट है वो वो लड़की है एंड उसके साथ के जितने भी नौजवान हैं, स्टूडेंट हैं, वो उसके खिलाफ हैं। तो वो लड़का उस लड़की को अपनी बातों में बहला फुसला कर रिश्वत भी देने की कोशिश करता है कि वो उस बिल्डिंग के, उस टावर के खिलाफ ना रहें, एंड पूरी कोशिश करता है। उसके बाद एक डील करते हैं ये लोग, लड़का लड़की को ऑफर ये देता है, एक डील करता है, कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है कि सात दिन तुम्हें मेरे साथ बिताने पड़ेंगे रोमांटिक डेट्स के लिए, एंड उसके बाद अगर सात दिन के बाद वो लड़की उस रिलेशनशिप से बाहर जाना चाहती है तो वो लड़का उस बिल्डिंग को नहीं बनाएगा, एंड अगर वो लड़की उसके साथ रिलेशन में रुक गई तो वो टावर वहाँ पर बनाएगा। तो ये कॉन्ट्रैक्ट होता है दोनों के बीच में, एंड उसके बाद दोनों सब कुछ करते हैं एक्सेप्ट एफ यू सी के, सब कुछ वो लोग करते हैं लेकिन वो नहीं करते हैं। तो उसके अलावा इस फिल्म में मतलब कहानी के नाम पर कुछ भी खास नहीं है। लगभग 45 मिनट की मूवी निकल गई, कुछ भी इंगेजिंग नहीं हो रहा था, कुछ भी इंटरेस्टिंग सा नहीं हो रहा था, कुछ भी देखने लायक नहीं हो रहा था, हो रहा था। एंड उसके बाद जो हुआ वो थोड़ा एरोटिक था, लेकिन कुछ इस तरीके से था कि आपको देखकर हंसी आएगी। मतलब इसलिए नहीं कि बचकाना था या बकवास था, वो तो था ही था, लेकिन उसके साथ जो माहौल वहाँ पर था, वो अपने क्लास में है, अपने कॉलेज में है, एंड जो हो रहा है वहाँ पर, जो सिचुएशन है वो आपको हंसी दिलाएगी। एंड उसके बाद कुछ चीज़ें हुई जो कुछ लोगों को थोड़ी ठीक भी लग सकती हैं, कुछ लोगों को पसंद भी नहीं आएगी, क्योंकि एरोटिक फिल्म में तो बहुत कुछ यहाँ पर बोबाला होता है जो है जो आप फैमिली के साथ नहीं देख पाएंगे। तो स्टोरी लाइन के नाम पर कुछ भी खास नहीं है, ना राइटिंग ज़्यादा अच्छी है इस फिल्म की, ना इस ट्रीटमेंट है, ना पोटेंशियल है, ना ड्रामा है, ना कुछ भी ऐसा है जिसको देखने में मज़ा आए। अब जिन लोगों को पॉर्न देखनी है वो तो देख ही लेंगे, लेकिन उसके अलावा अगर आपको एक फिल्म के तौर पर कुछ चाहिए तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। एंड उसके अलावा इस फिल्म में अच्छी खासी न्यूडिटी भी है एंड काफ़ी कुछ ऐसे सीन्स भी हैं मतलब बिलो the belt वाले, जो आप शायद देखना पसंद भी नहीं करेंगे इस मूवी में। तो मतलब मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस मूवी को बनाया क्यों गया, क्या उनके दिमाग में आया था। कुछ फिल्में हैं जैसे थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ है एंड वो जो ग्रे ट्रायोलॉजी है, फिफ्टी शेड्स ट्रायोलॉजी है, क्यों वो फिल्में बनाई गई हैं। एंड एक और फिल्म है उसी कैटेगरी में जो ये है, अभी अभी मैंने देखी है, hindi में अवेलेबल है। तो वही in short in, in simple words अगर आपको वो वाली मूवी देखनी है hindi में तो इस मूवी के साथ जा सकते हैं। बाकी तो यहाँ पर कुछ भी खास नहीं है। एंड मूवी के एंड में क्या होगा वो आप पहले ही समझ लोगे कि किस तरीके से मूवी जाने वाली है। एंड कुछ भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंगेजिंग नहीं है स्टोरी लाइन के नाम पर या राइटिंग के नाम पर या स्क्रीन प्ले के नाम पर जो आपको इंगेज करके रखे या आपको मूवी के तौर पर इसको देखने में मज़ा आए या कुछ भी अच्छा हो। बाकी एंड में वो क्या था, कौन सी उसकी फैंटेसी थी, वो लड़की को उसने रस्सी से बांधा एंड बांध कर टांग दिया एंड उसके बाद वो उसको गोल गोल घुमा रहा है, क्या था क्यों था समझ में नहीं आ रहा। एक घंटे सैंतालीस मिनट की जो मूवी मैंने देखी वो काफ़ी लेंदी भी और स्लो पेसिंग भी मुझे फील हुई मोस्ट ऑफ द टाइम. अब कुछ जो सीन्स हैं जो शायद कुछ लोगों को पसंद आ सकते हैं तो वहाँ पर थोड़ा इंगेजिंग लग सकती है, थोड़ी इंटरेस्टिंग फील लग सकती है, लेकिन कुछ भी इस मूवी में मेरे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है। Just one star out of five इस मूवी के लिए। एक्टिंग वगैरह मुझे ठीक ठाक लगी है, बाकी तो कुछ भी खास नहीं है। डबिंग भी अच्छी नहीं है, बैकग्राउंड स्कोर के नाम पर कुछ भी सुनाई नहीं पड़ा, पता नहीं बैकग्राउंड स्कोर इस मूवी में कुछ था भी कि नहीं था। तो ये है just one star out of five इस मूवी के लिए देखी है। लेकिन बताना बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को video and. This is NiteshAnand signing off, thank you.